नमस्कार एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे डिरेक्टर बोस चनल पर आज की वीडियो हम जॉन डियर 52 के एर प्रो फोर वील की रोटा वेटर में लेकर रहे हैं जिस परकार पिछली काफी वीडियो आपने हमारी देखी है तो बहुत से साथियों के कमेंट आए थे कि आप रोटा वेटर में हमें इसकी वीडियो बना कर दिखाओ तो आज उनकी डिमांड पर हम रोटा वेटर में वीडियो लेकर आए हैं आगे हम इसकी एवरेज टेस्ट में भी रोटा वेटर में आपको वीडियो जरूर बना के दिखाएंगे तब तक आप इस वीडियो को पूरा देखिए और ये आप देख सकते हैं जो यहां चावल लगाए हुए थे इस खेत में और उसकी हारवेस्टिंग के बाद हमने इस जोन डियर का ओफिशल जो जोन डियर का रोटा वेटर होता है वो ही रोटा वेटर है तो अब हम आपको दिखाएंगे कि ट्रेक्टर को स्टार्ट करके हमने इसको कोन से गेर में चलाया है अब आप देख सकते हैं ट्रेक्टर को स्टार्ट कर लिया है और अब हम आपको दि कि इसका EQRL सिस्टम और यह जो लिफ्ट है लिफ्ट के लिवर तोनों अच्छे से डाउन किये हुए हैं यह आप पीछे रोटाविटर देख सकते हैं इस खेद में हम चलाएंगे इस खेद में जैसा कि मैंने पहले आपको बताया कि सबसोयलर लगाया हुआ है सबसोयलर से काफ है उसे लगाकर आपको ट्रेक्टर को चलाकर दिखाएंगे और यह जो पीट्यू का गेर है आप सबको पता ही है यह पीट्यू का गेर लगा दिया है और अब आपको देखने को मिलेगा कि ट्रेक्टर के हम कितने आरपियम सेट कर रहे हैं पंदरा सो आरपियम पे हमने इसक सेट कर लिया है तो अब आपको देखना होगा कि कितनी ड्रोपेज है तो आप देख सकते हैं ड्रोपेज ना के बराबर है तो ट्रेक्टर अपनी स्पीड में चल रहा है तो आप मैं चाहूंगा इस वीडियो को अंतक जरूर देखें क्योंकि उसमें आपको सबी नतीजे मिल जाएंगे कि किस परकार 52 अपनी रोटा बेटर में पावर जनरेट करता है या किस परकार अपनी पावर लगाता है और अब तक अगर आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर ले क्योंकि ट्रेक्टों से सम्मंदित बहुत ही अच्छी अच्छी वीडियो हम आपके लिए आगे भी लेकर आते रहेंगे धन्यवाद अब बहुत हुत है झाल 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 झाल